प्यारे बच्चा लोग नमस्कार। देखिए हाई स्कूल का प्री बोर्ड का पेपर हम लेकर आ चुके हैं। 2023 के एग्जाम में खासा इंपॉर्टेंट है ये पेपर, ठीक है, बिल्कुल यूपी बोर्ड के पैटर्न पर आधारित है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी, नई शिक्षा नीति दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी यानी 2020 लागू हो चुकी है और अब नए पैटर्न पर हाई स्कूल का भी पेपर आना है। 20 आपके एमसीक्यू यानी ऑब्जेक्टिव होंगे जो कि ओएमआर शीट पर होंगे, ठीक है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं और हल कर लेते हैं इस पेपर को। 3 घंटे 15 मिनट का समय और 70 का पूर्णांक होगा, ठीक है। तो अब यहां पर आप देख रहे हैं कि इंस्ट्रक्शन भी लिखे हैं। प्रश्न पत्र के खंड आ में बहुविकल्पी प्रश्न हैं जिनमें से सही विकल्प का चयन करके ओएमआर शीट पर नीले अथवा काले बाल पॉइंट पेन से सही विकल्प वाले गोले को पूर्ण रूप से काला करें। यानी आपको ब्लैक या ब्लू यूज करना है पेन, वो भी डॉट वाला हो, जेल पेन यूज करना नहीं है, ठीक है। और ओएमआर शीट पे आपको लिखना है। सबसे पहला प्रश्न, शुक्ल युग के सशक्त आलोचक एवं निबंधकार का नाम लिखिए। रामचंद्र शुक्ल, पंडित प्रताप नारायण मिश्र, राधाचरण गोस्वामी या फिर राधा कृष्ण दास हैं, ठीक है। नेटवर्क इशू होने के कारण हम आप सभी की कमेंट, लाइव कमेंट नहीं पढ़ पा रहे हैं। कारण यह है कि हम इस वक्त जहां पर हैं वहां पर केवल ऑफलाइन रिकॉर्डिंग करके अपलोड किया जा सकता है वीडियो, यानी हम आपके लिए ताज़ा ही बना रहे हैं वीडियो। यानी आज चार दिसंबर, सॉरी पाँच दिसंबर है, पाँच दिसंबर 2022 है, तो 5 दिसंबर का ये वीडियो है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि हमने अभी रिकॉर्ड किया है, डेट अभी हमने बता दी, ये नहीं कि पुराना पेपर मैं उठा के दे रहा हूं। आपको सब कुछ मिलेगा, न्यू मिलेगा, नए पैटर्न पे मिलेगा, बोर्ड परीक्षा के लिए खासा इंपॉर्टेंट होगा वही मिलेगा। बस ये है लाइव कमेंट आपकी नहीं पढ़ पा रहे हैं नेटवर्क इशू के कारण। तो शुक्ल युग के सशक्त आलोचक और निबंधकार रामचंद्र शुक्ल हैं। इनके अलावा धुरंधर कोई नहीं था इसमें, धुरंधर सब थे लेकिन इनके जितना धुरंधर कोई नहीं था। और अर्धनारीश्वर के लेखक कौन है? विष्णु प्रभाकर, प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद या फिर चतुरसेन शास्त्री। अर्धनारीश्वर, अर्धनारीश्वर के लेखक यहां पर हो जाएगा विष्णु प्रभाकर। अर्धनारीश्वर के रामधारी सिंह दिनकर भी हैं और अर्धनारीश्वर के हजारी प्रसाद द्विवेदी भी हैं। तो आप कंफ्यूजन में मत आइएगा, लेकिन विष्णु प्रभाकर आपका हाई स्कूल में ज़्यादा सटीक है।
निम्न में से नाटक विधा के लेखक कौन है? बद्रीनारायण चौधरी प्रेम घन है, लाला श्रीनिवास दास हैं, कृष्णा सोबती हैं या फिर जैनेन्द्र कुमार हैं। तो लाला श्रीनिवास दास जो है नाटककार के रूप में भी बहुत प्रसिद्ध हैं। कृति यानी जो रचना कंकाल है उसके लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद हैं, मुंशी प्रेमचंद हैं, राम कुमार वर्मा हैं, मैथिली शरण गुप्त हैं या फिर इनमें से कोई नहीं है। तो कंकाल, तितली और इरावती जैसे उपन्यासों के लेखक जयशंकर प्रसाद हैं। पांचवा प्रश्न आपका है, हिंदी गद्य का वास्तविक इतिहास कब से प्रारंभ हुआ था? 1850 से, 1900 से, 1938 से या 1919 से? अगर देखा जाए तो हिंदी गद्य का वास्तविक इतिहास 1850 भारतेंदु युग से ही प्रारंभ होता है। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न कह रहा है कि आधुनिक काल की समयावधि बताइए या समय सीमा निर्धारित कीजिए। तो 1843 से लेकर के अब तक का जो समय रहा है वो आधुनिक काल की सीमा के अंतर्गत आता है। रीतिमुक्त काव्यधारा के दो कवियों के नाम बताने हैं, घनानंद, ठाकुर, बोधा, आलम, द्विजदेव। तो ये कहते हैं रीतिमुक्त, तो यहाँ पर विकल्प का और खा दोनों सही हैं। घनानंद, बोधा और ठाकुर जैसे कवि रीतिमुक्त के अंतर्गत आते हैं। नई कविता की प्रमुख विशेषता कौन सी है? ऑप्शन है आपके, नई कविता की प्रमुख विशेषता बौद्धिकता की प्रधानता, अति यथार्थवादी दृष्टिकोण, छंद योजना में नवीनता, सामाजिक असमानता। तो नई कविता की विशेषता क्या है? नई कविता की विशेषता है अति यथार्थवादी दृष्टिकोण, बौद्धिकता की प्रधानता, छंद योजना में नवीनता या सामाजिक असमानता में से कौन है? सही जवाब इसका होगा बौद्धिकता की प्रधानता। आंगन के पार द्वार के रचयिता कौन है? धर्मवीर भारती हैं, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय हैं, गजानन माधव मुक्तिबोध हैं या फिर राम नरेश त्रिपाठी हैं। तो सही जवाब होगा सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का आंगन के पार द्वार, बावरा अहेरी, चिंता इत्यलम आदि रचनाएं हैं। भारतेंदु युग के किस काल के अंतर्गत आता है? भारतेंदु युग किस काल के अंतर्गत आता है? भक्ति काल, रीति काल, आदि काल, आधुनिक काल। तो यहाँ पर जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा आधुनिक काल। नाना वाहन नाना वेशा, नाना वाहन नाना वेशा, बिहसे शिव समाज निज देखा।
नाना वाहन नाना वेशा, बिहसे शिव समाज निज देखा। को मुखहीन विपुल मुख काहू, बिनु पद कर को को बहु बाहू। यानी विभिन्न प्रकार के वाहन हैं, विभिन्न प्रकार की वेशभूषाएं हैं। ये सब देख करके शिव जी ने, शिव जी ने इस समाज को देख करके, अपने समाज को देख करके बड़ा हंसे। कोई मुखहीन है, किसी का बड़ा बड़ा मुंह है, है कोई बिना पैरों के है, कोई बिना हाथों के है, किसी के तमाम हाथ हैं। तो ये क्या है, हंसी की बात यहाँ पर हुई है, तो हास्य रस की अनुभूति हो गई। यहीं कहीं पर बिखर गई है भग्न विजय माला सी, उसके फूल यहीं संचित हैं, है वह स्मृतिशाला सी। सहे वार पर वार अंत तक लड़ी वीर बाला सी, आहुति सी गिर चढ़ी चिता पर चमक उठी ज्वाला सी। चमक उठी सन सत्तावन में वह तलवार पुरानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। यहाँ पूछा गया है कि इन पंक्तियों में अलंकार कौन सा है, भ्रांतिमान है, उपमा है, रूपक है या उत्प्रेक्षा है। तो यहाँ पर माला सी आ गया है, माला के समान, तो यहाँ पर उपमा अलंकार हो जाएगा। जिनके आगे ठहर सके जंगी न जहाजी, हैं ये वही प्रसिद्ध छत्रपति भूप शिवाजी। इन पंक्तियों में कौन सा छंद है कि जीती जाती हुई जिन्होंने भारत बाजी, निज बल से बल मेट विधर्मी मुगल कुराजी। जिनके आगे ठहर सके जंगी न जहाजी, है ये वही प्रसिद्ध छत्रपति वीर शिवाजी। तो यहाँ पर रोला छंद है, चौबीस चौबीस मात्राएं होती हैं। निम्न में से निर उपसर्ग कौन से शब्द में प्रयुक्त हुआ है? निवास, निर्वाह, निवेश, सुमार्ग। तो यहां पर निर्वाह में, ठीक है, निर्वाह में क्या है? निरुपसर्ग है। चढ़ावा, दिखावा, बुलावा, पहनावा शब्द में कौन सा प्रत्यय है? वा प्रत्यय है, ठीक है। और भीमार्जुन में कौन सा समास है? भीम और अर्जुन, द्वंद्व समास है यहां पर। गरगर शब्द का तद्भव क्या होगा? गागर हो जाएगा, ठीक है। अभ्यागत संधि विच्छेद कीजिए, अभिधन आगत, अभ्यागत, गा वाला ऑप्शन आपका सही होगा, ये यण संधि से आपका बनेगा। मधुनि शब्द जो है, मधु शब्द का कौन सा रूप है?
तो ये है षष्ठी का, सप्तमी का एक वचन, ठीक है, ये सप्तमी का एक वचन है। हसानी रूप जो है हस धातु का है, हसानी हसावा हसामा, ठीक है। तो ये जो है किसका है, तो पठानी पठावा पठामा, तो ये जो है उत्तम पुरुष का है और एक वचन का है। उत्तम पुरुष एक वचन है, लेकिन कौन सा लकार है बताइए। तो ये भैया हो जाएगा आपका लोट लकार उत्तम पुरुष एक वचन, जो कि यहाँ पर ऑप्शन में ही नहीं है। तो यहाँ पर लोट लकार उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष एक वचन का रूप हसानी होता है। ठीक, खंडबा आएगा। आप देखो, जिंदगी को मौत के पंजों से मुक्त कर उसे अमर बनाने के लिए आदमी ने पहाड़ काटा। किस तरह इंसान की खूबियों की कहानी सदियों के बाद आने वाली पीढ़ियों तक पहुंचाई जाए, इसके लिए आदमी ने कितने ही उपाय सोचे और किए। तो ये व्याख्या करनी होगी रेखांकित अंश की। तो समझिएगा, अजंता नामक पाठ है, क्या है? अजंता नामक ये पाठ है और भगवत शरण उपाध्याय इसके लेखक कौन है? भगवत शरण उपाध्याय द्वारा लिखा गया है। ठीक है, अब आप लिखेंगे डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय जी कहते हैं कि यदि किसी भी चीज को अगर आगे तक पहुंचाना है तो उसके लिए कोई ना कोई उपाय मनुष्य को करने होंगे कि अपने वर्तमान को इतिहास बना करके अगली पीढ़ी को, भविष्य को कैसे सौंपा जाए, इसके लिए मनुष्य ने क्या-क्या उपाय नहीं किए। उन्होंने पहाड़ काटे, पहाड़ों को काट कर उसमें अक्षरों को उकेरा, उसमें चित्रों को उकेरा, इंसानों की खूबियों को उकेरा और अगली पीढ़ियों तक पहुंचाने के लिए तमाम उपाय आदमियों ने किए। इंसानों ने कौन-कौन से उपाय किए? उन्होंने चट्टानों पर संदेश भी खोदे, उन्होंने चट्टानें भी गड़वाई, उन्होंने ताम्रपत्र, ताड़पत्र, धातुओं से ऊंचे तमाम खंभे खड़े किए, तांबे पीतल के पत्थरों पर अक्षरों के मोती बिखेरे। इस प्रकार उन्होंने कहानी अपनी वर्तमान की भविष्य तक पहुंचाई। तो गद्यांश का संदर्भ लिखिएगा। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के गद्यखंड के अजंता नामक पाठ से उद्धृत है। अजंता नामक पाठ से लेखक, लेखक भगवत शरण उपाध्याय जी हैं। कौन है? भगवत शरण उपाध्याय जी हैं। व्यक्ति ने आगामी पीढ़ी तक अपनी बातों को पहुंचाने के लिए क्या-क्या किया, तो अभी हमने ऊपर बता दिया आपको कि उन्होंने चट्टानों पर अपने संदेश खोदे, ताड़ों से ऊंचे धातुओं से चिकने पत्थर के खंभे खड़े किए, तांबे और पीतल के पत्थरों पर अक्षरों के मोती बिखेरे। ठीक है, ये तमाम उपाय किए। भिन्न भिन्न धर्मों को मानने वाले भी जो सारी दुनिया में सभी देशों में बसे हुए हैं, यहाँ भी थोड़ी बहुत संख्या में पाए जाते हैं। इतना ही पढ़ने के बाद हमें पता चल जाता है कि ये भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है। और भारतीय संस्कृति नामक पाठ के लेखक कौन हैं? ये आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं। ठीक है, कौन है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं। प्रस्तुत पद गद्यांश का संदर्भ लिखिए, प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो बता दिया आपको रेखांकित अंश की व्याख्या।
ठीक है, तो आप लिखेंगे कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी अपने लेख में लिखते हुए कहते हैं भारतीय संस्कृति के बारे में कि विभिन्नताओं में भी एकता हमारी संस्कृति की पहचान है। कि अगर कोई अपरिचित व्यक्ति आ जाएगा तो वो अचानक से ये समझ नहीं पाएगा और कह उठेगा कि ये एक देश नहीं है बल्कि तमाम देशों का एक समूह है जो भारत में निवास करता है। एक जाति नहीं है बल्कि अनेक जातियों का समूह है जो भारत में निवास कर रहे हैं। इसमें आश्चर्य की बात नहीं है, इसमें अचरज की कोई बात नहीं है, क्योंकि अगर हम बाह्य वेशभूषा से देखेंगे तो सब अलग-अलग लगेंगे, लेकिन जो गहराई में, जो आंतरिक, आंतरिक तौर पे हम देखेंगे तो विभिन्नता में एकता ही हमें दिखेगी। ठीक है, तो भारत की बोलियों और संप्रदायों के संबंध में क्या बताया गया है? भारत की बोलियों और संप्रदायों के संबंध में बताया गया है कि इनकी गिनती आसान नहीं है। क्या गणना आसान नहीं है? गिनती इनकी नहीं की जा सकती। सागर जिन निज छाती पर जिनके अगणित अरणों पोत उठाकर, सागर निज छाती पर जिनके अगणित अरणों पोत उठाकर, पहुंचाया करता था प्रमुदित भूमंडल के सकल तटों पर। नदियां जिनकी यशधारा सी बहती हैं अब भी निश्वासर, ढूंढो उनके चरण चिन्ह भी पाओगे तुम इनके तट पर, पाओगे तुम इनके तट पर। अतुलनीय जिनके प्रताप का साक्षी है प्रत्यक्ष दिवाकर, घूम घूम कर देख चुका है, घूम घूम कर देख चुका है। ठीक है, आगे आप समझ रहे हैं क्या हम कहना चाहते हैं। तो ये कहां से लिया गया है? जिनकी उज्जवल कीर्ति निशाकर। ठीक है, आ, ये आपका लिया गया है स्वदेश प्रेम। ठीक है, स्वदेश प्रेम लिया गया है राम नरेश त्रिपाठी द्वारा लिखा गया है। ठीक है, राम नरेश त्रिपाठी का स्वदेश प्रेम कविता से लिया गया है। और यहां पर आपको अब पद्यांश के नीचे दिए गए तीन प्रश्नों के उत्तर दिए देने होंगे। प्रस्तुत पद्यांश की संदर्भ सहित व्याख्या करना है, फिर पद्यांश से तात्पर्य क्या है, वही एक मेन चीज है। नदियां जिसकी यश धारा से बहती हैं अभी निस्वासर का आशय स्पष्ट करना है।
सबसे पहले हम व्याख्या देख लेते हैं। प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने अपने पूर्वजों की गरिमा का, समर्पण का भाव का चित्रण किया है। कहते हैं कि हमारे पूर्वजों का गौरवपूर्ण इतिहास रहा है। समुद्र स्वयं उनकी सेवा में लीन रहता था। सागर निज छाती पर जिनके, सागर स्वयं हमारे पूर्वजों, हमारे वीरों, हमारे शहीदों के अगणित यानी अगणित जिनका कोई गणना अनेक, अर्णव माने होता है समुद्री, पोत माने जहाज, अपनी छाती पर यह समुद्र भी जिनके अनेकों जहाज उठाया करता था। और प्रमुदित माने प्रसन्न चित्त होकर के, हंस करके, प्रसन्न होकर के भूमंडल के अर्थात पृथ्वी के समस्त तटों पर उन पोतों को, उन जहाजों को पहुंचाया करता था। नदियां जिसकी यश धारा सी बहती हैं अब भी निश्वासर, जिन पूर्वजों की यश की धारा के समान यानी कि कीर्ति की धारा के समान नदियां आज भी बह रही हैं, आज भी दिन रात उनकी कीर्ति को गायन करती हुई बह रही हैं। अगर उनके चरण चिन्हों को आप ढूंढोगे तो तुम इन नदियों के, इन समुद्रों के तटों पर आज भी पाओगे। तो ये हो गया संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद, व्याख्या। और पद्यांश का तात्पर्य क्या है? पद्यांश का तात्पर्य यह है कि हमारे पूर्वजों की सेवा समुद्र और नदियां भी किया करती थी। ठीक है, और यही बात आशय स्पष्ट भी, आशय का भी है। बैठो माता के आंगन में नाता भाई बहन का, समझे उसकी प्रसव वेदना वही लाल है माई का। एक साथ मिल बांट लो, एक साथ के एक साथ मिल करके बांट लो अपना हर्ष विषाद यहाँ, सबका शिव कल्याण यहाँ है, पावे सभी प्रसाद यहाँ। भारत माता का यह आंगन, समता का संवाद यहाँ, सबका शिव कल्याण यहाँ है, पावे सभी प्रसाद यहाँ, पावे सभी प्रसाद यहाँ। तो ये कहाँ से लिया गया है? ये आपका है भारत माता का यह क्या, भारत माता का यह आंगन मंदिर ना, भारत माता का यह मंदिर। तो कहते हैं कि आओ और माता के इस आंगन में बैठो। ठीक है, ठीक, मतलब मैथिली शरण गुप्त की कहते हैं कि आप भारत माता के आंगन में बैठो, यहां पर समस्त भाई बहनों का सा रिश्ता आपको दिखाई देगा। यहां सभी का रिश्ता भाई बहन जैसा है, और जो प्रसव वेदना अर्थात जन्म देने के दर्द को महसूस कर पाए वही माता का असली पुत्र होता है। और हे प्यारे बंधुओं, हे प्यारे बच्चों, एक साथ मिलकर के अपना हर्ष यानी अपना प्रसन्नता, अपना दुख यानी सुख और दुख यहाँ मिलकर के बांट लो। यहाँ पर सभी का शिव कल्याण है और यहाँ पर सभी प्रसाद पाते हैं, क्योंकि ये भारत माता का आंगन है। यहाँ पर समता का, समानता का संवाद गूंजा करता है, समानता की बातें होती हैं। पद्यांश की ससंदर्भ हिंदी में व्याख्या कीजिएगा, कर दिया। कवि ने सच्चे पुत्र की क्या परिभाषा बताई है? जो अपने माता की प्रसव वेदना को समझता है वही सच्चा आ, सच्चा पुत्र है। सबका शिव कल्याण यहाँ है, पावे सभी प्रसाद यहाँ पंक्ति का आशय क्या है? तो इसका आशय है कि आ, सबका मंगल कल्याण यहाँ पर है। भारतवर्ष की भूमि पर सबका मंगल कल्याण है और सभी यहाँ पर प्रसाद पाते हैं, यानी सभी यहाँ पर धन धान्य से भरपूर कर देती। सभी को पृथ्वी अपने सभी पदार्थों को के लिए सबको समान भाव से देखती है। पृथ्वी पर सभी पदार्थ सभी के लिए समान है। ठीक है, तो निम्नलिखित लेखकों का आपको क्या करना है, जीवन परिचय देखना देना है। ये सारे जीवन परिचय हम करा चुके हैं। अब यहाँ पर आया है एक संस्कृत गद्यांश और कहता है आम स्वीकृता समय, हाँ समय यानी शर्त स्वीकार है। इति कथिते, ऐसा कहने पर तस्मिन नागरिके, उस नागरिक के सामान्य वह ग्रामीणा माने ग्रामीण नागरिकम अवदत, नागरिक से बोला, प्रथमम भवान एव पृच्छतु, पहले आप ही पूछें। नागरिका चा और नागरिक तम ग्रामीणम अकथयत, नागरिक ने उस ग्रामीण से कहा, त्वमेव प्रथमम पृच्छ, तुम ही पहले पूछो। इदम श्रुत्वा, इतना सुनकर स ग्रामीणा अवदत, वो ग्रामीण बोला, युक्तम, ठीक है, अहमेव प्रथमम पृच्छामि, मैं ही पहले पूछता हूँ। अपदो दूरगामी च साक्षरो न च पंडितः, अमुखः स्फुट वक्ता च यो जानाति स पंडितः। पैरहीन है, पदहीन होने पर दूर जाने वाला है, और साक्षर, अ, साक्षर भी है और लेकिन पंडित नहीं है। बिना मुख के स्फुट वक्ता है, स्पष्ट बोलता है, और जो इसको जान जाएगा वही पंडित है। अस्या उत्तरम ब्रवीत भवान, आप इसका उत्तर दें। फिर ठीक है, ये कहां से लिया गया? ये प्रबुद्धो ग्रामीणा से है। दो नंबर तभी मिलेंगे जब आप संदर्भ लिखेंगे। अस्माकं संस्कृति सदा गतिशीला वर्तते, हमारी संस्कृति सदैव गतिशील है। मानव जीवनम संस्कर्तुम, मानव जीवन को संस्कारित करने के लिए ऐसा माने इसने समय यथा समय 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 पर नवाम नवाम विचारधाराम स्वीकरोति, नई नई विचारधाराओं को स्वीकार करती है, नवाम शक्ति च प्राप्नोति, और नई शक्ति प्राप्त करती है। अत्र दुराग्रह नास्ति, यहाँ पर हठ नहीं होगा। यत माने कि युक्त युक्तम, युक्त यत माने जो युक्त युक्तम माने जो युक्त युक्त यानी भली भला होता है, ठीक ठाक होता है, कल्याणकारी च और कल्याणकारी होता है। जो युक्त युक्त तथा कल्याणकारी होता है, तदत्र तद माने वह, अत्र माने यहाँ, सहर्षम माने बड़े हर्ष के साथ गृहीतम भवति, ग्रहत ग्रहण होता है। यतस्या गतिशीलताया है, इसकी गतिशीलता रहस्यम इसकी गतिशीलताया रहस्यम, इसकी गतिशीलता का रहस्य मानव जीवन से शाश्वत मूल्येषु, मानव जीवन के शाश्वत मूल्यों में निहितम माने निहित है या स्थित है। तद यथा तद माने वह, तद माने जो, यथा माने जैसे, वह जैसे कि सत्य से प्रतिष्ठा, सत्य की प्रतिष्ठा, सर्वभूते संभावा, सभी प्राणियों में समान भाव, विचारों औदार्यम, विचारों में उदारता, आचार्य दृढ़ता, चेत माने इत्यादि, और आचरण में दृढ़ता इत्यादि। ठीक है, फिर देखिए पद्यांश यानी दो श्लोक आएंगे, दोनों श्लोकों में से एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद आपको करना होगा। जैसे किम नु हित्वा प्रियो भवति, किम नु हित्वा न शोचति, किम नु हित्वा अर्थवान भवति, किम नु हित्वा सुखी भवेत्। क्या त्याग कर मनुष्य प्रिय हो जाता है, क्या त्याग कर मनुष्य शोक नहीं करता है, क्या त्याग कर मनुष्य अर्थवान भवति धनवान हो जाता है, और क्या त्याग कर सुखी हो जाता है। तो मानम हित्वा प्रियो भवति, घमंड त्याग कर मनुष्य प्रिय हो जाता है। क्रोधम हित्वा, क्रोध त्याग कर न शोचति, शोक नहीं करता है। कामम हित्वा अर्थवान भवति, और काम यानी इच्छाओं को त्याग कर मनुष्य धनवान हो जाता है। लोभम हित्वा सुखी भवेत्, और लोभ को त्याग कर मनुष्य सुखी हो जाता है। किस्वितम प्रवसतो मित्रम किस्विन मित्रम गृहे सतः, प्रवास में मित्र कौन होता है और घर में मित्र कौन होता है। अतुरस्य च किम मित्रम, रोगी का मित्र कौन होता है। किस्मिन मित्रम मरिष्यता, और मरने वाले का मित्र कौन होगा। तो सार्था प्रवस्तो मित्रम, सार्था मतलब होता धन के साथ या फिर कह दी, कह दीजिए साथियों का समूह प्रवास में मित्र होता है। भार्या मित्रम गृहे सता, और पत्नी घर में सच्चा मित्र होती है। आतुरस्य भिषंग मित्रम, रोगी का मित्र वैद्य होता है, और दानम मित्र मरिष्यता, और मरने वाले का मित्र दान होता है। कहाँ से लिया गया है? जीवन सूत्राणि से लिया गया है। कहाँ से? जीवन सूत्राणि पाठ से लिया गया है, अनिवार्य संस्कृत के। फिर एक श्लोक आपको लिखना होगा, फिर आपको दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में देना होगा। ज्ञानम कुत्र संभवति? ज्ञानम सर्वत्र संभवति। श्वेत केतु का आसीत? श्वेत केतु आरुणेयः आसीत, आरुणेयः आसीत। ठीक है। चंद्रशेखरा का आसीत? चंद्रशेखरा एकः देशभक्तः आसीत। ठीक है, देशभक्तः आसीत। वाराणसी नगरी किमर्थं प्रसिद्धा? वाराणसी नगरी कौशेय साटिकाम, और मतलब वही है विश्वविद्यालयों के कारण, शिक्षा दीक्षा के कारण, और रेशम की साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है, पत्थर की मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, तो आप लिख दीजिएगा। एक सत्तर प्रश्नों का आपका ये मिलेगा, क्रैश कोर्स में आपको लिंक मिल जाएगी। एक ही वीडियो में आपकी सारी जो है सारे प्रश्नों के उत्तर हैं वही बार बार आते हैं। विषयों में आप एक पर निबंध लिखना है तो लिख दीजिएगा, फिर आपका खंडकाव्य आएगा, ठीक है, खंडकाव्य आप अपने जिले के अनुसार कर लीजिएगा। तो ये पेपर आपका कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले पेपर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, बहुत बहुत शुक्रिया। डाउनलोड करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, डाउनलोड कर लीजिएगा।